कि अज़ें से गुज़र रहे हैं कि अज़र रहे हैं कि अज़र राम दोस्तों स्वागत आपका इस नए वीडियो में और इस तक हम लोग खड़े हैं अयुद्या के भबे रेलवे स्टेशन पर जो कि राम मंदिर के ही आधार पर बनाए जा रहा है और आपको बताएं कि प्रधान मंतरी नरेंद्व मोदी इसी तीस तारिक को जो है कि उद्गाटन करने आ रहे हैं इस भबे राम मंदिर का जो कि उसकी तैयारिया चल रिमान किया गया है और काफी जबरजस्त तरीके से एक्स्क्लूजिव तरीके से इसका जो है कि नमीनी करण किया गया है पुराने रेलवे स्टेशन से बहुत ही भिन्य तरीके से इसको बनाया जा रहा है और काफी जबरजस्त लुक रग रहा है इसका और इसका पूरा कि अगली सीरीज है क्योंकि आयोध्या में तिर्फ एक ही बंदे भारत एक्सपरेश चलती है फिलाल में जो की गोरगपूर से आयोध्या आयोध्या से लखना हूँ के लिए और अब एक नए बंदे भारत एक्सपरेश का उद्गाटन होने वाला है वो भी खासकर इस वीडिय और इसकी उद्गाटन की तैयारिया दोस्तों अईध्या का ये भव बेरेल वेश्टेशन जो है उद्गाटन जो ये पुनर तैयार है एकड़म नवीनी तक्नीकों से इसको बनाया गया है और इसकी तैयारिया इतने जोरों सोरों पे हैं कि मतलब पुरहान मंत्री नर्णद आता है उसको भी नवीनीकरण किया रहा है और रेलवेश्टेशन का जो भी प्रांगण है उसको एकड़म एरपोर्ट के आधार पे बनाकर इसको कंप्लीट किया जा रहा है यहां पर आपको दिखाते हैं कि यहां पर जो पेड़ हैं उनके उपर भी लाइट ये लगाई ग आधा है इन पेड़ों पे भी लाइट लगाए जा रहा है और यहां पर एक चीजों को ढ़ी बहुत ही एच्छे तरीके से बनाए यहां पर यहां पर यह कुछ काम बाकी था जिससे हाल में ही पूरा ग्रास लगा के बहुत ही जबरजस तरीके से सको कम्प्लीट किया गया है और यह जो साउंड देने के लिए पूरी रियल वेश्टिशन के अरांड एरिया में लगा रहता है यह वह है यह आउटर सोर्स में लगाया है इसको और इस पेडों के पास में आपको लाइड प्रो प्रो लाइटे लगाई जा रही है तब यह दीखिए आप चलिए आपको आगे दिखाते हैं और तैयारियों को राइटर्स लिमिटेड नाम की कंपणी ने जो है किसको बना है यहां पर आप देख सकते हैं इन लाइटों को अब लगाई गई है जो कि मुख्यता है कि रामजन भूमी में और इस उध्गाटन के समारों के लिए आप तयार किया जा रहा है पूरे द्या को यह आप देख सकते हैं फूल बौदे गार्डन जो है कि इसम बीच में जगा जो छोड़ी गई थी यहां पर लगाई जा रही है यह भी कुछ नेक्स लेवल का होने वाला है यह जो है कि सब कलरफुल लाइटे हैं जो कि अलग लेवल की अपना जो है कि जटा विखेरने वाली है इस पूरे इधर के तरफ भी पार्किंग बनाया जा रहा है इधर के तरफ पार्किंग ने आपको दिखाया है पर इधर के तरफ मुख्य पार्किंग का निर्माड किया जा रहा है बहुत ही बड़े लेवल पर चलिए आपको दिखाते हैं आटवी के तरफ रेल्वे स्टेशन के इस ज जो कि काफी खूबसूरत काफी भब्ब तरीके से दिखाई दे रहा है और आके गेट नमबर टू है थ्री है ऐसे अलग-अलग जो है कि गेट क्रमांग है यहां पर और यह आप देखितना अब लाइटे जलने के बाद से और जब पैंटिंग वगर पूरे तरीके से इल्वे स्टेशन का जो कि अपने उध्गाटन के लिए अपने अंतिम चरण पर है और इसी तीज तारीक के जो है कि गाटन है जैसा कि आप लोग को पता है जो कि प्रधान मंत्री नाजिंद मोदी के द्वारा किया जाने वारा है और यह गेट क्रमांग टू है आप देख स और यहां से gate नमबर 345 से जो है कि मुख्ष ये टर्मिनल का जो है कि एंट्री है और यहां से जो है कि गाड़ियो अगरा भी आ सकती है कोई इमर्जेंसी टाइम पर वीकल वगरा भी यहां पर आ सकती है इसलिए इस टर्मिनल को एरपोर्ट के तरीके से निर्माण किया जा रहा है जो कि काफी जबरजास तरीके से जबरजास लुक से इसको नमाजा जा रहा है इसमें भी बहुत सारी लाइटे लगे हैं और इसकी प्रेंटिंग वगरा भी बहुत ही नय लेबल का किया गया है और आपको आगे दिखाते हैं 21 प्रकास से अंदर का कुछ विव आपको दिखाते हैं इस काच से ही यह आप अंदर का विव देख सकते हैं बहुत ही जबरतलूक आ रहा है अंदर में और अभी लाइट वगड़ा और बाके सारी तमाम चीजों का क्लीनिंग और गरा का जो की काम हो सब्सक्राइब के लिए हो और यहां पे लाज साथ नंबर गेट है यहां पर उस तरफ गेट है आठ नंबर से लेके आगे आगे 12 नंबर या 14 नंबर तक गेट है और यह इधर के तिरफ का विव आप देख सकते हैं टर्मिनल का नजारा इधर किसे देखिया काफ़ी जवर्जस लग रहा और यहां पे कई सारी एक्टिविटीज हो रही है जैसे कि इन ग्रासों को इधर अभी लगाना बाकि है इन ग्रासों को इधर लगाया जा रहा है यह सब तमाम सुपधाएं यहां पे ज़ह की जा रही है तमाम जो है कि छोटी बड़ी काम अभी बाकी है जिने जल्द से जल्द कंप्लीट किया रहा है उद्गाटन के लिए और यहां पे दोस्तों देख सकते हैं आप कि किस प्रकार से पूरा लुक ही चेंज हो गया बाई साब मतलब यह पूरा मतलब चेंज हो चुका है हम लो जगा जगा यहां पे अडवर्टाइजमेंट बोर्ड भी लगाए गया है जैसे कि यह देख सकते हैं और यह लाइट है श्रीट लाइट जो कि भगवान श्री राम के धनुष के अधार पर लगाए गया है और जितनी भी डिवाइडर थी इस दक्षेट दिशावाले रोड जोकी पंच्कुशिपर क्रमा मार् किसे आता था वहां पर भी पूरे तरीके से ग्रास सोगर लगां जा रहा है और इस तरफ पर ग्रास सगर लगा जा रहा है और जिन भी लाइट हम लगी हैं काफी जबर्जस्ट लुक आ रहा है अब इस जो कि रिल्वी स्टेशन के प्रांगड का रिल्वी स्टेशन के आसपास का एरिये का बहुत ही जबर्जस्ट तरीके से इसको डैबलब किया गया है अब हम लोग आपको अंदर टर्मिनल के तरफ जो बन रहा है नहाँ रिल्वी स्टेशन के ऊपर बन रहा है में रिल्वी प्लाटफॉर्म पर उसको दिखाने वाल है और यह देखिए एक छोटा सा मंदिर है यहां पर उसको भी रखा गया यह दिखिए यह लाइटे यहां पर भी इस पुराने ब्रिक्ष के पास उलगाई गया है यह पीपल का यह दिने भी मतलब अलगला कॉंट्रेक्ट हैं उन कॉंट्रेक्टरों ने अपना अपना जो है कि पूरा काम कंप्लीट कर दिया है और यह आप देख सकते हैं यह काफे जवर्जस्त लुक रहा है जो पूरे तरीके से पैंटिंग हो गया और अब हम आपको दिखाने वाले ह किस तरीके से पूरा टर्मिनल बन रहा है और किस तरीके से जह सारी सीजह हो रहे हैं यह देख सकते है सबसे जवर्जस्तिर आयुध्या जक्षन क्या जब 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 मूमेंट है दोस्तों जब अयुद्या जक्षन जगते का लिखा हुगा अयुद्या नाम सुनते ही बहुत ज़्यादा उर्जा आ जाती है सरीर में इसलिए आपको आगे तर दिखाते हैं यहां पर पूरा जो है कि कल्टिवेटर और लिफ्ट का शुद्धा बनने वाला है और उस तरह भी बनने वाला है और अब यह ऐसा ब्रीज टाइप में जाएगा पूरा अभी ब्रीज का निर्मान यहां पर नहीं हुआ होगा आगे चल तेरा नंबर चौदा और तेरा बारा ग्यारा दस नौ और आठ उधर तो यानि रेल्वेस्टेशन का गेट दुए कि यहां पर समात्त होता है जो में वो अंदर ते टर्मिनल वाला है वह वाल कि और यह लाइट वेकरा का क्लीनिंग का है कि में लाश्ट डाश्ट आखरी काम चल रहा जो कि बहुत ही कर देखर जुक्त हो रहा है यह दो देखिट पर के इन पत्रीओं को नजारा पट्रियों को बहुत ही चकड़ा लग रहा है दोस्तों और इन पत्थरों को काटा क्यों जा रहा है इसका बज़े मुझे नहीं पता है किसी को अगर पता हो कोई रेल्विस रेटेड़ है बता भी जानकारिया जानता हो तो प्लीज आप कॉमेंट करेगा मुझे भी बताईएगा और यह देख रहता है उपर के तरफ पुरा लिंटर हो रहा है दोस्तों हम लोगों को लगा था कि उपर के तरफ अब कुछ नहीं होगा लेकिन दोस्तों उपर के तरफ एक टर्मिनल का निर्माण हो रहा है जो उपर भी लोग चल सकेंगे उपर भी लोग जा सकेंगे ऐसे स्द्रीधर इसकेलों का और यह पुरा सफ тीड़ी के लिए के लिए यह उनली इस सबकेली इंपरा पूराक्ष के लिए और सब्पाटर यह इस सब्सक्राय प्रस्सकुर्थ कि देट नमबर आठ यहां पे भी है दोस्तों और पर आठ वहां पर भी का साइद एक कंफिजन ए रेल्बे का इस तरह आठ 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 चलके पुराना रेल वी स्टेशन और यह निया रेल विश्टेशन इससे साइवध हमें हमारे रिशाब से तीन गुना ज्यादा लाज़्ा की लंबा रेल विश्टेशन आठ आठ यहां पर देख सकता है उद्ध्या की और साइकोई भी कंस्ट्रक्शन कि बनाने के बाद से तोड़ने वाली चीजे जो है कि महां में से जारी रखते हैं कि इसको तोड़ा जा रहा है सही करने के लिए कुछ अलग किया जाएगा उसको अब उसका कुछ रीजन पता नहीं कि पुराना जो एकी प्लाटफॉर्म ता इसके तोड़ के यहां तक है उस तरफ भी आपको लेए कि चलते हैं दिखाते हैं तोड़ा जब यू कि कैसा देख रहा है उस तरफ से चाल इस देख रही है तो दोस्तो इस तरफ का विव हम लोग आपको दिखाने करे ठोड़ा लेकर चले आज है कि इस तरफ की दिखाए यह प्लैटफॉर्म नमबर अफिन अनकिन पुरे तरीके से बनके और यह तरीके से बताए जाता है तो और प्लाट्फॉम अ मतला वोगिंवा कर दाते हैं ननकिन अव गर्वास काशिचित बाव्य प्लाल है क्लेवे वह लेक्ट हो शुड़ाल है इस वाफिया चाहिता है एडवर्टाइजमेंट बोर्ड वगरा सब लग चुका है प्लाटफॉर्म नुबर थी यह वाटर के लिए है और यह पता नहीं किस लिए है साथ यहां पेलर वगरा बनाएं जे अब जी तक यहां पादा कुछ हुआ नहीं है इसको बस गट्टे ही छोड़ दिये गहां अदोस्तों यह देख सकते हैं जाइंट वाला क्रेन यह वो जो कल्टिवेटर वाला सिस्टम है उसके लिए है और यहां पे सीडिया बनाए जाएंगे एक तरफ कल्टिवेटर रहेगा और एक तरफ सीडिया रहेंगे कर दो यहां पे ही काम चल रहा है पक्तर लगाने का काफी लोटे मोटे पत्तर लगाए जा रहा है और यह आप पूर लेंटर हो चूआ है इस पर पूरा मतला के लिए तरीके से आ है holy God अ यहां पे आप देख सकता है जग़े काम चल रहा है भी यह देख सकते हैं कि यह जो लिफ्ट का जो स्टम में उसके पूरा बनाया गया है। यहां पर ईटो को जोड़ा जा रहा है। लेफ्ट इस तरफ और उस तरफ से थी तो पुरा किया गया और वहां पर आपको कुछ दिखाना चाहते हैं अब लोग जेखिए पुरा जो इसकोड की टीम है वो रही है पुरा जांत वगरा करने के लिए काफी तेज आवाज आ रहा है आपे दोस्तों आपको आगे दिखाते यह में गटा खोदा क्या है जो प्लैटफॉर्म का निर्माड मतलब जो पट्रियों का निर्माड होने वाला उस वजह से और यह प्लैटफॉर्म बनने वाला इधर भी अब आज काफी तेज आ रहा है उपर साथ तोड़ा जा रहा है अच्छा यह जो में जो जैसी टाइप में वह तोड़ रही है यहां पुराना जो रिल्वे स्टेशन था उसका जग तोड़ा जा रहा है यहां पर देख तो पत्थर बगर लग रहा है यहां पुरा और इधर से टर्मिनल का पुरा लुक देखें बहुत जबर्जास तरी कैसे लग रहा है यह व्यू है पुरा यह बस अब यह देखें उपर के दर भी लाइटे लगी है इसको हाई राइटेट करने के लिए नाइट के टाइम पर बहुत जबर्जास भी आने व लेकिन उससे पहले हम लोग सोचा कि एक अपडेट आपको दे दे कि आप लोग को पता रहे कि अधर कर इल्वे स्टेशन मुख्यता अभी कैसा दिख रहा है यह आप लाइटे देख सकते हैं बहुत ही जबर्जास जबर्जास इस पर भी लाइटे लगाई गई गई है यह और इधर काफी दूर तक जो है कि तोड़ दिया गया उधर दो दो जाइंट क्रेने खड़ी हैं यहां पर पत्थर को लगाए जारे देख सिकते हैं कितना मोटा पत्थर है काफी मोटा पत्थर लगाए जा रहा है हम पर सालों साल चलने के लिए रेल्वे का काम हमेशा पिछ उन्हीं लोग को करना होता है कि तो ये कुछ दिए है दोस्तों इधर प्लेटफॉर्म का नेर्मार माड भी होगा है तो आपको बताने के लिए आप लोग को बताने के लिए और ये कुछ वीव है रिल्बेश टेशन का और आज का दोस्तों जो वीडियो है वो बस इतना ही मिलते हैं आपको अगले किशी नय वीडियो में तब तक लिए जय स्री राम जय उद्याधाम कि दोस्तों आपको एक और अपडेट देनी थी कि इसी रिल्बेश स्टेशन जो आजधा का जक्षन है यहीं पर हमारे पीछे देख सकते हैं जक्षन और यह उसका पहले पार्किंग जगह था और यहां पर एक सैट का निर्माड हो रहा है बहुत ही तकड़े तरीके से यहां पर प्रण मंत्री नरिंद मोदी का जो दीस सथारिक को कारिक्रम है उसका षा maior चुल बनाया जा रहा है यहां प्राज हम्तिर को कहीं रहने का इस पर रहा सकता है रुख सकता है उस वज़े से तो सुचा कि यह भी अपटेट देते हैं आपको